दोस्तों स्वागत है आपका आपके अपने ही चैनल 100% Selection में। दोस्तों कैसे हैं आप? I hope आप बहुत अच्छे होंगे। दोस्तों इस चैनल के माध्यम से यूपी Polytechnic entrance exam की बहुत शानदार तैयारी कराई जा रही है। दोस्तों मैंने 10 चैप्टर को कवर करा दिया है मैथमेटिक्स के, ठीक है। आप अगर आपने वो वीडियोस नहीं देखी है तो उनको जाकर के देख लीजिए, क्योंकि दोस्तों मुझे आपका एंट्रेंस किसी भी हाल में क्लियर कराना है। दोस्तों मैं हर वो क्वेश्चन जानता हूं जो आपके एग्ज़ाम के दृष्टिकोण से बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, क्योंकि मैंने भी एंट्रेंस एग्ज़ाम को क्लियर किया है और government polytechnic Ghaziabad top 3 college UP का फर्स्ट ईयर का छात्र हूँ उसमें। तो दोस्तों फटाफट अंदाज में इस रामबाण सीरीज़ की शुरुआत करता हूँ और बिल्कुल भी स्किप नहीं करना है और बिल्कुल अच्छे तरीके से पढ़ते चलिएगा, निश्चित तौर से आपका एंट्रेंस एग्जाम किसी भी हाल में क्लियर हो जाएगा। चलिए दोस्तों इस वीडियो की शुरुआत बहुत ज़बरदस्त लाइन से करते हैं कि रख हौसला वो मंजर भी आएगा, रख हौसला वो मंजर भी आएगा, प्यासे के पास चलकर समंदर भी आएगा, हार कर न बैठना ए मंजिल के मुसाफिर, क्योंकि मंजिल भी मिलेगी और मिलने का मज़ा भी आएगा, क्योंकि मंजिल भी मिलेगी और मिलने का मज़ा भी आएगा। तो दोस्तों आइए फटाफट अंदाज में इस वीडियो को देखते हैं और इस क्वेश्चंस को देखते हैं। दोस्तों इस क्वेश्चन में कहा गया है कि बालू के एक कण की त्रिज्या 1.6 point six into ten to the power minus four metre है, इस कण की त्रिज्या एंगस्ट्रॉम में क्या होगी। तो दोस्तों कभी भी इस टाइप का प्रश्न पूछा जाए सबसे पहले ये देखना है कि ये दिया किस में गया है। अब यहाँ पर देखिए 1.6 point six into ten to the power minus के फोर मीटर, ठीक है दोस्तों। <clears throat> अब हम इस मीटर को लिख सकते हैं <clears throat> क्योंकि एक मीटर जो होता है वो ten to the power ten angstrom के तुल्य होता है, ठीक है। अब इस मीटर की जगह हम लिख सकते हैं 1.6 point six into ten to the power minus four, तो ऐसी ही इस मीटर की जगह हम ten to the power ten angstrom लिख सकते हैं, ठीक है दोस्तों, क्योंकि हमें एंगस्ट्रॉम में बतानी है संख्या, इस कण की त्रिज्या जब हमें एंगस्ट्रॉम में बतानी है। अब यहाँ पर सिंपल इसको फाइव कर दीजिए, यानी ये हो जाएगा 1.6 point six into ten to the power minus four और प्लस के टेन, ठीक है दोस्तों। अब is equal to यहाँ देखिए 1.6 point six into ten to the power minus ten to the power six हो जाएगा, ठीक है, यानी option number A is the right answer दोस्तों। I hope दोस्तों ये क्वेश्चन आपको बहुत अच्छे से समझ आ गया होगा। सिंपली कुछ नहीं करना है, बस मीटर की जगह हमें एंगस्ट्रॉम में इसको चेंज कर देना है। एक मीटर जो होता है वो ten to the power ten angstrom के तुल्य होता है, ठीक है, ये आप अच्छे से जानते हैं, ठीक है दोस्तों। आइए दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं और उस क्वेश्चन को भी बिल्कुल कंसंट्रेशन से समझते हुए चलते हैं। अब यहाँ देखिए दोस्तों, एक मिनट में माइक्रो सेकंड होते हैं। हम जानते हैं कि एक मिनट में कितने सेकंड होते हैं, 60 सेकंड होते हैं दोस्तों, ठीक है। एक मिनट में, एक दफ़े इसको कट करता हूँ मैं, एक मिनट में जो होते हैं वो 60 सेकंड होते हैं, एक मिनट में सिक्सटी सेकेंड होते हैं, ठीक है दोस्तों। अब क्योंकि वो हमसे ये पूछ रहा है कि माइक्रो सेकंड कितने होते हैं एक मिनट में, एक मिनट में माइक्रो माइक्रो सेकंड होते हैं। अब दोस्तों यहाँ देखिए सिक्सटी इस सेकंड की जगह हम लिख सकते हैं ten to the power six second into ten to the power six second, six micro second, ठीक है दोस्तों, क्योंकि वो माइक्रो सेकंड में पूछ रहा है, इस बात को आप याद रखेंगे। अब यहाँ देख लीजिए दोस्तों, क्योंकि ज़ीरो हम यहाँ से हटा रहे हैं तो इसमें एक प्लस कर देंगे दोस्तों, ये बात भी आप याद रखेंगे, ये आपको अच्छे से आती होगी। यानी six into ten to the power के ten to the power six plus one is equal to six into ten to the power seven. Option number B is the right answer. दोस्तों I hope दोस्तों ये क्वेश्चन भी आपको अच्छे से समझ आ गया होगा। आइए दोस्तों फटाफट अंदाज में नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं और बिल्कुल कंसंट्रेशन से उस क्वेश्चन को भी समझते हुए चलते हैं, ठीक है दोस्तों। कहीं भी दिक्कत आए, कहीं भी कोई प्रॉब्लम आती है तो आप मेरे इस नंबर पर कॉल कर सकते हैं, triple nine seven five seven four three nine six. दोस्तों इस, इस नंबर से आपके डाउट को क्लियर कर दिया जाएगा। आइए दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। इस क्वेश्चन में कहा गया है कि एक जीवाणु का आकार एक माइक्रोन है। यहाँ तक हमने क्वेश्चन पढ़ा, एक जीवाणु का आकार कितना है, एक माइक्रोन है, ठीक है। एक मीटर लंबाई में जीवाणुओं की संख्या क्या होगी, ये हमसे पूछा गया है। हम जानते हैं कि एक माइक्रोन में कितने मीटर होते हैं दोस्तों, एक माइक्रोन में, एक माइक्रोन को हम लिख सकते हैं ten to the power minus six metre, ten to the power minus के सिक्स मीटर, ठीक है दोस्तों। क्योंकि हमसे वो मीटर में पूछा, क्योंकि वो कह रहा है कि एक मीटर लंबाई में जीवाणुओं की संख्या क्या होगी, एक मीटर में पूछा गया है। जैसे ही हम इस ten to the power minus six को उठा करके इस माइक्रो सेकेंड के अपॉन में लेकर के आएंगे, जैसे कि आप देख रहे हैं कि एक मीटर इज इक्वल टू, ये माइक्रोन का चिन्ह है, ठीक है, ये बात याद रखेंगे। अभी मैं ये ten to the power minus six जो है वो इसके अपॉन में लेकर आ रहा हूँ। एक metre is equal to one upon ten to the power के माइनस के सिक्स माइक्रोन, ठीक है दोस्तों, इस बात को याद रखेंगे। अब जैसे ही इसको उठा करके हम ऊपर लेकर जाएंगे तो ये वाला जो, ये जो इसकी घात है ये प्लस की हो जाएगी, ठीक है। One metre is equal to ten to the power के six micron. Option number D is the right answer. दोस्तों I hope ये क्वेश्चन भी समझ आ गया होगा। आइए फटाफट अंदाज में नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। दोस्तों अपने दोस्तों को इस, इस चैनल के बारे में बताइए, क्योंकि इस चैनल पर चैप्टर वाइज स्टडी भी कराई जा रही है और मोस्ट इंपॉर्टेंट जो आपके एग्जाम में पूछे जा चुके हैं उनकी सीरीज भी चला दी गई है, ठीक है दोस्तों। <clears throat> अब यहाँ पर देखिएगा, इस क्वेश्चन में कहा गया है हमसे हाइड्रोजन परमाणु में इलेक्ट्रॉन नाभिक के चारों ओर ten to the power minus six nano second में एक चक्कर लगाता है। नाभिक के चारों ओर, भाई एक परमाणु है, उसके अंदर इलेक्ट्रॉन होते हैं, प्रोटॉन होते हैं, न्यूट्रॉन होते हैं, ठीक है। जो इलेक्ट्रॉन है वो नाभिक के चारों ओर ten to the power minus nano second, ten to the power minus six nano second में एक चक्कर लगाता है, ठीक है। इलेक्ट्रॉन एक सेकंड में चक्कर कितने लगाएगा ये हमसे पूछा गया है। अभी यहाँ देखिएगा दोस्तों, ten to the power minus के six nano second, nano second, ठीक है। एक नैनो सेकंड जो होता है दोस्तों ten to the power minus के नाइन सेकंड के तुल्य होता है। कितना होता है? Ten to the power minus nine second. तो नैनो सेकंड की जगह हमने ten to the power minus के नाइन सेकंड लिख दिया, ठीक है। अब यहाँ देखिए दोस्तों, आपस में इसको हम क्या कर देंगे, जोड़ देंगे, यानी टेन टू द पावर के माइनस के फिफ्टीन हो जाएगा ये, क्योंकि ten to the power minus fifteen second, ठीक है, सेकंड लगाना भूल गया मैं। अब यहाँ पर जैसे ही हम इसको यहाँ पर उठा करके अपॉन में लेकर जाएंगे और फिर उसको ऊपर लेकर जाएंगे, तो यहाँ पर दोस्तों इलेक्ट्रॉन एक सेकंड में चक्कर लगाता है, यानी ten to the power fifteen आ जाएगा। किस तरह से आ जाएगा आइए देखते हैं। Is equal to one upon ten to the power, इसको अपॉन में लेगा ten to the power minus fifteen को, ठीक है, ten to the power minus fifteen जैसे ही ऊपर जाएगा ये हो जाएगा प्लस का, यानी ten to the power fifteen हो जाएगा। Option number C is the correct answer. <clears throat> दोस्तों कैसा लगा ये क्वेश्चन? अगर पसंद आया हो तो इस चैनल को लाइक सब्सक्राइब कीजिएगा और चैनल और वीडियो को लाइक कीजिएगा, क्योंकि मैं आपके लिए इसी प्रकार की वीडियो बार-बार लेता, लेकर आता रहूँगा, ठीक है दोस्तों। आइए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं और फटाफट अंदाज में इस क्वेश्चन को भी लगाते हैं। अब इस क्वेश्चन में कहा गया है दोस्तों, एक माइक्रोन में एंगस्ट्रॉम की संख्या कितनी होती है। हम जानते हैं कि एक माइक्रोन जो होता है वो ten to the power six, ten to the power six, एक माइक्रोन में एंगस्ट्रॉम की संख्या पूछी गई है, ten to the power six micron हो जाएगा, ठीक है, ten to the power minus six micron. अब क्योंकि micro sorry ten to the power minus के सिक्स मीटर, ठीक है, अब मीटर जो है ये मीटर, इसकी जगह हम क्या लिखेंगे, हम जानते हैं कि एक मीटर जो होता है, एक मीटर जो होता है वो तुल्य होता है टेन टू द पावर के टेन एंगस्ट्रॉम के, ठीक है। ये बात तो आप जानते हैं, अभी मैंने आपको बताया था एक metre ten to the power ten angstrom के तुल्य होता है। तो हम इसकी जगह क्या लिख देंगे, मीटर की जगह हम लिख देंगे ten to the power ten into ten to the power ten angstrom, क्योंकि हमसे एंगस्ट्रॉम में पूछा गया है। अब इज इक्वल टू, अब इसको सिंपलीफाई कर देंगे, यानी ten to the power minus six plus के ten is equal to ten to the power four angstrom, ठीक है। Option number A is the correct answer. दोस्तों इसी प्रकार के क्वेश्चन आपके एग्जाम में पूछे जाते हैं, तो बिल्कुल भी इसको हल्के में ना लीजिएगा और किसी भी हाल में मैं आपका एंट्रेंस एग्जाम क्लियर करा दूंगा, ये पक्की गारंटी है, बशर्ते है कि आप मुझे फॉलो करते रहें और अच्छे से पढ़ते रहें, मेहनत से पढ़ते रहें, ठीक है। कहीं भी दिक्कत आती हो तो मेरे नंबर पर कॉल करके पूछ सकते हैं, ठीक है दोस्तों। आइए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं और इस क्वेश्चन को भी अच्छे से समझते हैं।
एंगस्ट्रॉम किस भौतिक राशि का मात्रक है? एंगस्ट्रॉम किस भौतिक राशि का मात्रक है? प्रकाश की तरंग दैर्ध्य का मात्रक है दोस्तों। प्रकाश की तरंग दैर्ध्य जो होती है वो 4000 एंगस्ट्रॉम से 8000 एंगस्ट्रॉम की बीच में होती है, ठीक है। ये बात भी आप लगे हाथों याद रखेंगे, ठीक है। आइए दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं और उस क्वेश्चन को भी अच्छे से लगाते हैं। अब यहाँ पर दोस्तों कहा गया है कि केल्विन किस राशि का मात्रक है। केल्विन जो है वो ताप का मात्रक होता है। सात मूल मात्रक होते हैं, वो आपको याद रखने हैं। समय, द्रव्यमान और जी सात होते हैं, वो आपको हमेशा याद रखना है। एक दफ़े मैं आपको दिखा देता हूँ और बता देता हूँ कौन-कौन से वो सात मात्रक होते हैं। एक तो लंबाई होता है, एक द्रव्यमान होता है, समय होता है, विद्युत धारा होता है और ताप होता है, ज्योति तीव्रता होती है और पदार्थ की मात्रा। ये मूल राशियां हैं। ये जब मूल राशियां हैं तो इनके मूल मात्रक भी होंगे। जिस तरह से लंबाई का जो लंबाई का जो हमारा मूल मात्रक होता है वो मीटर होता है, द्रव्यमान का क्या होता है, किलोग्राम होता है, समय का सेकंड होता है और विद्युत धारा का एम्पियर होता है, ताप का केल्विन होता है, ज्योति तीव्रता का केल्विन होता है और पदार्थ की मात्रा का मोल होता है। ये आप हमेशा याद रखेंगे दोस्तों, ठीक है। आइए दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं और इस क्वेश्चन में हमसे कहा गया है कि एक घन की भुजा 1.2 सेंटीमीटर मापी गई, घन का आयतन शुद्ध सार्थक अंकों में बताइए। घन का आयतन हमें शुद्ध सार्थक अंकों में बताना है, क्योंकि घन की हमें एक भुजा दी हुई है और भुजा को हम ऐसे डिनोट करते हैं, यानी यहाँ पर ए का मान हमें 1.2 सेंटीमीटर दिया हुआ है, ठीक है। क्योंकि घन का आयतन जो होता है वो v is equal to A cube होता है, ठीक है। V is equal to, अब a का मान तो यहाँ पर 1.2 यानी 1.2 सेंटीमीटर का होल क्यूब हो जाएगा, इज इक्वल टू, अब 12 का क्यूब कितना होता है भाई, 12 का क्यूब जो होता है वो 1728 होता है, ठीक है। यहाँ देखिएगा 12 का क्यूब जो होता है वो 1728 होता है, क्योंकि वो शुद्ध सार्थक अंकों में पूछ रहा है और ये पॉइंट भी यहाँ पर लगा हुआ है, ठीक है। ये पॉइंट की वजह से एक पॉइंट हम यहाँ लगा देंगे, यानी जस्ट एक अंक के बाद में 1.7, बस खाली इतना ही लिखना है क्योंकि शुद्ध सार्थक अंकों में पूछा गया है। Option number B is the correct answer दोस्तों, और सेंटीमीटर क्यूब ये भी लिखना है आपको, ठीक है। कभी-कभी मीटर में भी दे दिया जाता है तो इसलिए बता दिया मैंने आपको। Is equal to 1.7 centimetre cube, ठीक है। Option number B is the right answer. आइए दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। I hope दोस्तों ये क्वेश्चन भी समझ आ गया होगा। अब यहाँ देखिए दोस्तों, लीटर किस पद्धति का मात्रक है? इस बात को याद रखेंगे कि लीटर जो है वो मीट्रिक का मात्रक है।
मीट्रिक पद्धति होती है, उसका मात्रक है लीटर, ठीक है। आइए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ देखते हैं। एम्पियर विद्युत धारा का मात्रक है किस पद्धति में है? एम्पियर जो है विद्युत धारा का मात्रक किस पद्धति में है? एसआई पद्धति में होता है। आप हमेशा इस बात को याद रखेंगे दोस्तों, ठीक है। Option number C is the right answer. आइए दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं और इस क्वेश्चन को भी अच्छे से देखते हैं। किसी धातु के टुकड़े का द्रव्यमान 5 ग्राम है। कोई धातु का टुकड़ा है, उसका द्रव्यमान, यानी द्रव्यमान को हम एम से डिनो, एम से डिनोट करते हैं, द्रव्यमान को हम एम से डिनोट करते हैं, यानी M is equal to five gram दे रखा है, ठीक है, द्रव्यमान को। अब आयतन दिया हुआ है यहाँ पर one point five, one point five, आयतन को हम वी से डिनोट करते हैं, ठीक है, V is equal to one point five centimetre cube. धातु के पदार्थ का घनत्व, धातु के पदार्थ का घनत्व सार्थक अंकों में क्या होगा, ये पूछा गया है। अब हम एक फॉर्मूला पढ़ते हुए आए हैं कि घनत्व is equal to, घनत्व is equal to द्रव्यमान बटे आयतन होता है, द्रव्यमान बटे आयतन होता है, ठीक है दोस्तों, is equal to, अब यहाँ पर द्रव्यमान दिया हुआ है हमारे पाँच, ठीक है, अपॉन 1.5 हमें हमारा क्या दिया हुआ है, आयतन दिया हुआ है 1.5। अब यहाँ से हम इसको हटाते हैं और यहाँ जीरो लगाते हैं, ठीक है। अब इसको काटेंगे, पंद्रह तिया पैंतालीस, पंद्रह तिया पैंतालीस, ठीक है, कितना बचा, पाँच बचा, लगा दिया पॉइंट, उतार लिया जीरो, ठीक है, तो पचास फिर दोबारा से बन गया, यानी पंद्रह तिया पैंतालीस, थ्री थ्री ये बार बार हमारा आता रहेगा, यानी option number A is the correct answer, three point three three इसका राइट आंसर हो जाएगा। आइए दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। I hope दोस्तों ये क्वेश्चन भी समझ आ गया होगा। दोस्तों अगर चैनल पर नए हो तो इस चैनल को लाइक कीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, क्योंकि मैं आपके लिए इसी प्रकार की वीडियो बार बार लेकर आता रहता हूँ और मैं आपका एंट्रेंस एग्जाम किसी भी हाल में क्लियर करा कर रहूँगा। आइए दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ देखते हैं। स्क्रू गेज किस सिद्धांत पर कार्य करता है? स्क्रू गेज जो है वो पेंच के सिद्धांत पर कार्य करता है, ये बात आप हमेशा याद रखेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन, एक प्रकाश वर्ष में कितने माइक्रोन होते हैं? एक प्रकाश वर्ष में कितने माइक्रोन होते हैं? आप हमेशा एक बात याद रखना, एक प्रकाश वर्ष जो होता है वो nine point four six into ten to the power fifteen metre के तुल्य होता है, ठीक है, क्योंकि वो माइक्रोन में पूछ रहा है एक प्रकाश वर्ष में कितने माइक्रोन होते हैं, और हम जानते हैं कि एक माइक्रोन जो होता है वो ten to the power minus six metre के बराबर होता है, ठीक है। अब इसकी जगह हम ten to the power six micron लिख सकते हैं, यानी nine point four six into ten to the power fifteen into Ten to the power six micron, ठीक है, is equal to, अब ये तो हमारा ऐसे ही रहेगा, इसको तो हमें जोड़ना है, बस खाली इसको हमें जोड़ देना है, क्योंकि इनकी आधार जो है वो उनके आधार समान है तो घातें जुड़ जाती हैं, आधार समान होते हैं तो घातें जुड़ जाती हैं, यानी टेन टू the power के इक्कीस हो जाएगा। अब दोस्तों यहाँ पर option number B is the right answer क्यों है, ये हमसे पूछा जाए कि ऑप्शन नंबर ए ही क्यों नहीं है, तो ऑप्शन नंबर बी इसलिए है दोस्तों कि अगर हम किसी दुकानदार के पास गए, ठीक है, अभी हमने वहाँ पर जा कर के कोई सामान ख़रीदा और हमारे पास एक रुपया ज़्यादा है, मतलब मान लीजिए कि उन्नीस रुपये का सामान बैठ रहा है और हमने उस दुकानदार को बीस रुपये दिए, ठीक है, तो दुकानदार एक रुपया फालतू तो ले सकता है, लेकिन वो अट्ठारह रुपये नहीं ले सकता आपसे। इसी वजह से दोस्तों option number B is the correct answer, यानी is equal to ten to the power के बाईस ही हो जाएगा माइक्रोन के बराबर, ठीक है, इस बात को आप हमेशा याद रखेंगे। आइए दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं और इस क्वेश्चन में सार्थक अंक वाला ये क्वेश्चन है, zero point zero six zero five zero में सार्थक अंकों की संख्या क्या होगी। सार्थक अंकों की संख्या हमसे पूछी गई है। अब यहाँ पर दोस्तों इस बात को याद रखेंगे कि दशमलव के पहले ज़ीरो और दशमलव के बाद ज़ीरो को काउंट नहीं करते और दशमलव के बाद ज़ीरो के बाद जितने भी अंक होते हैं उसको काउंट करते हैं, ठीक है, बशर्ते कि ज़ीरो नहीं होना चाहिए, ठीक है। अब एक और दो और तीन और चार, यानी चार अंक हो गए, option number D is the correct answer, ठीक है, इस बात को याद रखेंगे। आइए दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। इस क्वेश्चन में कहा गया है कि यूरेनियम के परमाणु का द्रव्यमान 3.7 point seven into ten to the power minus पच्चीस किलोग्राम है। यूरेनियम के परमाणु का द्रव्यमान कोटि मान में क्या होगा? कोटि मान में पूछा गया है दोस्तों। कभी भी इस तरह का प्रश्न आपके एग्जाम में देखने को मिले तो आपको 3.7 को, यानी जो हमारा इस ten to the power, ten to the power की जो घात दी हुई है, इससे पहले जो हमें अंक दिया हुआ है ये वाला, इस अंक की तुलना हम 3.16 से कर देंगे। अगर ये 3.16 से छोटा है तो इस घात में एक प्लस कर देते हैं, ठीक है। अगर ये 3.16 से ये वाला अंक बड़ा है, अगर 3.16 से ये वाला अंक बड़ा है तो इसमें एक प्लस कर देते हैं, ठीक है। अगर ये 3.16 से ये 3.16 से ये वाला अंक जो होता है ये छोटा होता है तो यहाँ पर क्या कर दिया जाता है, यहाँ पर माइनस कर दिया जाता है, माइनस वन कर दिया जाता है, ठीक है। इस बात को याद रखेंगे। अभी क्या है कि अभी यहाँ पर 3.7 है, ये 3.16 से बड़ा है, तो इसलिए यहाँ पर जैसे हम प्लस वन करते हैं, यानी 3.7 point seven into ten to the power minus के twenty five, twenty five plus one करते हैं तो is equal to three point seven into ten to the power के माइनस के ट्वेंटी फोर आ जाएगा, ठीक है। Option number B is the correct answer. तो दोस्तों कैसी लगी ट्रिक, अगर पसंद आई हो तो लाइक कीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, क्योंकि मैं आपके लिए इसी प्रकार की वीडियो बार-बार लेकर आता रहता हूं। दोस्तों मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, आज के लिए इतना ही काफ़ी।
दोस्तों, इस चैनल के बारे में अपने दो, अपने दोस्तों को ज़रूर बताइएगा, क्योंकि इसी प्रकार की वीडियो में लेकर आता रहूँगा और चैप्टर वाइज स्टडी भी करा रहा हूँ और पीडीएफ भी मिलेंगे, सब कुछ आपको दिया जाएगा, ठीक है। बस आपको फॉलो करते रहिएगा। अभी टेलीग्राम पर एक ग्रुप बनाऊंगा और उस पर एंट्रेंस एग्जाम पे जो भी मैं वीडियो को बनाऊंगा उसमें पीडीएफ भी दिए जाएंगे और आपको जो वीडियो बनाऊंगा और उसमें वो प्रोवाइड भी कराया जाएगा, ठीक है। उसका लिंक मैं आपको दे दूंगा। तो मिलते हैं दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में। God bless you.